लोकसभा चुनाव में मंच से rahul gandhi कर रहे अग्निवीर योजना खत्म करने का दावा, जाने इस पर क्या है शशि थरूर का रुख। लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के दौरान विपक्षी गठबंधन इंडिया महंगाई, बेरोजगारी, किसानों की आमदनी जैसे तमाम मुद्दों को लेकर जनता के सामने पहुंची। इसके अलावा एक मुद्दे का कांग्रेस अध्यक्ष rahul gandhi अपनी रैलियों में काफी बार जिक्र कर चुके हैं, वो है अग्निवीर योजना को खत्म करना। rahul gandhi का कहना है कि अगर इंडिया गठबंधन की सरकार बनती है तो इस स्कीम को खत्म कर दिया जाएगा। तपती गर्मी के बीच गुड न्यूज, पांच दिन में आ रहा है मानसून। मौसम विभाग बोला बम्पर होगी बारिश। मौसम विभाग ने कहा कि मानसून की एंट्री के लिए केरल में परिस्थितियां अनुकूल हैं। अगले पांच दिनों के दौरान मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। साथ ही I am D cut साथ ही I am D ने लू का अलर्ट भी जारी किया है। देश भर में भीषण गर्मी की मार से जल्द ही राहत मिलने वाली है। भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी I am D ने मानसून को लेकर एक खुशखबरी दी है। I am D के अनुसार अगले पाँच दिनों के दौरान केरल में मानसून दस्तक देने जा रहा है। I am D ने बताया कि इस बार भारत के मानसून कोर जोन में सामान्य से अधिक बारिश हो सकती है। मैं इकतीस मई को एस I T के सामने आऊंगा। छब्बीस अप्रैल के बाद पहली बार दिखा prajwal revanna, जाने वीडियो मैसेज में क्या कहा। यौन शोषण के आरोपों का सामना कर रहे जे डी एस से निलंबित सांसद prajwal revanna ने मामला सामने आने के एक महीने बाद कहा कि वह भारत लौटेंगे और इकतीस मई को विशेष जांच दल यानी एस I T के सामने पेश होंगे। हालांकि इस मामले पर जे डी एस या निलंबित पार्टी सांसद के परिवार की ओर से तत्काल कोई पुष्टि नहीं की गई है। भाई बहन पर नहीं फूटेगा ठीकरा, खड़गे साहब आपकी नौकरी जाने वाली है, अमित शाह ने बताया चुनाव बाद कांग्रेस क्या करेगी। उत्तर प्रदेश की कुशीनगर लोकसभा सीट पर जनसभा को संबोधित करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कांग्रेस पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि चार जून को एन डी ए की जीत निश्चित है और उसी दिन rahul gandhi की टीम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी और अपनी हार के लिए ई वी एम को दोष देना शुरू कर देगी। अमित शाह ने आगे कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे को यह समझने की जरूरत है कि इन भाई बहनों यानी राहुल प्रियंका को दोषी नहीं ठहराया जाएगा। पाँच जुलाई को आपके बैंक अकाउंट में आ जाएंगे आठ हजार पाँच सौ रुपये, rahul gandhi ने बता दी पहली किस्त की तारीख। लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के सातवें और आखिरी चरण के चुनाव प्रचार में लगे कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi ने बिहार के आरा में एक रैली को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि देश में गरीबों की एक लिस्ट तैयार की जाएगी, हर गरीब परिवार से एक महिला का नाम चुना जाएगा। इंडिया गठबंधन सरकार बनाएगा और देश के करोड़ों गरीब महिलाओं के बैंक खाते में आठ हजार पाँच सौ रुपये आएंगे। pm modi की जीत के लिए काशी में बी जे पी नेताओं ने डाला डेरा, वाराणसी पहुंचे कई नेता। देश की सबसे बड़ी वी I P seat पर एक जून को वोटिंग होगी और वर्तमान समय में भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव प्रचार प्रसार में यहां पर अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। शहर के ज्यादातर नुक्कड़ चौराहे और प्रमुख जगहों पर भारतीय जनता पार्टी के न केवल स्थानीय पदाधिकारी कार्यकर्ता चुनाव प्रचार करते देखे जा रहे हैं, बल्कि प्रधानमंत्री modi को बड़ी जीत दिलाने के लिए खुद गृह मंत्री, राष्ट्रीय अध्यक्ष, दो मुख्यमंत्री सहित लगभग आधा दर्जन स्टार प्रचारकों ने कमान संभाल रखी है।
तेजस्वी यादव व्हील चेयर पर क्यों घूम रहे हैं, सम्राट चौधरी बोले यही नहीं रामनवमी में भी। पूरे देश में लोकसभा का चुनाव अब अंतिम पड़ाव पर है। इस दौरान बिहार में नेताओं के बीच जुबानी जंग तेज हो गई है। बक्सर में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष व डिप्टी सी एम सम्राट चौधरी ने सोमवार को नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव इन दिनों हेलीकॉप्टर में मछली खा रहे हैं। यही नहीं, रामनवमी में भी मछली खाने का उनको परिणाम मिला है। उनके शरीर में मछली का कांटा फंस गया है, जिस वजह से अब वह व्हील चेयर पर घूम रहे हैं। एस सी में याचिका दाखिल करने पर दिल्ली के सी एम बोले, वो तो चाहते हैं कि kejriwal मर जाए। दिल्ली के सी एम arvind kejriwal ने सुप्रीम कोर्ट में अपनी अंतरिम जमानत की अवधि सात दिन के लिए बढ़ाने की अपील की है। इस संबंध में उन्होंने याचिका दाखिल की है। उनकी इस याचिका पर बीजेपी ने सवाल उठाए हैं, जिसका जवाब सी एम kejriwal ने दिया है। kejriwal ने कहा, उनकी तो तहे दिल से इच्छा है कि kejriwal मर जाए। एम पी में सी सी टी वी कैमरे में मतगणना स्थल की निगरानी, जिला चुनाव अधिकारी ने लिया जायजा। सभी जगह जिला निर्वाचन अधिकारी सी सी टी वी कैमरा के जरिए निगरानी रखेंगे। इसके अतिरिक्त सुरक्षा के भी व्यापक पर प्रबंध किए जा रहे हैं। मतगणना के दौरान कोई भी कार्य प्रभावित न हो, इसे लेकर आवश्यक इंतजाम भी किए जा रहे हैं। चार जून को देश भर के साथ साथ उज्जैन संभाग की उज्जैन, आलोट, रतलाम, मंदसौर और देवास लोकसभा सीट पर भी मतगणना होगी। इसे लेकर जिला निर्वाचन अधिकारियों ने भारत निर्वाचन आयोग द्वारा किए जा रहे दिए गए सभी आवश्यक इंतजाम कर लिए हैं। हिमाचल में बीजेपी की चारों लोकसभा सीट पर जीत तय, पूर्व मंत्री सुरेश भारद्वाज का कांग्रेस पर निशाना। हिमाचल प्रदेश में चुनावी प्रचार ने जोर पकड़ा हुआ है। रविवार को कांग्रेस नेता rahul gandhi ने हिमाचल प्रदेश में दो जनसभाएं की। पहली जनसभा नाहर और दूसरी जनसभा ऊना में हुई। इस दौरान rahul gandhi ने प्रधानमंत्री narendra modi पर जमकर निशाना साधा। rahul gandhi ने दस साल के कार्यकाल को पूरी तरह विफल बताया। गांधी के बयान के बाद हिमाचल प्रदेश सरकार में शहरी विकास मंत्री और राज्यसभा सांसद रहे सुरेश भारद्वाज ने पलटवार किया है।